Hello guys, welcome back your channel technical analysis. Guys आज हम इस video में Hull Moving average के बारे में सीखेंगे कि हुल मूविंग क्या होता है और इसका यूज़ किस तरह से किया जाता है। गाइस आपने सिंपल Moving average तो सुना ही होगा, एक्सपोनेंशियल Moving average भी सुना होगा। गाइस मैं आपको बता दूं, Moving average कई तरह की होती है, एक विद्या भी होती है और इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ होता है वो एक्सपोनेंशियल Moving average और सिंपल Moving average का होता है। लेकिन अगर आप Hull Moving average का भी अगर यूज़ करते हो तो ये भी बहुत ही अच्छा है, लेकिन मार्केट में बहुत ही कम लोग इनको जानते हैं। तो गाइस video में एंड तक बने रहिएगा और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। गाइस मैं आपको यहाँ पर बत, बता देता हूँ कि hull moving average trading strategy जो होती है ये भी बहुत ही अच्छी होती है, लेकिन मार्केट में ज़्यादातर लोगों को Hull Moving average के बारे में पता नहीं है, तो इसके वजह से वो यूज़ नहीं करते। लेकिन मैं आज आपको इस video में सिखाने वाला हूँ कि Hull Moving average क्या होती है और किस तरह से इनका यूज़ किया जाता है। गाइस Hull Moving average का कैलकुलेशन होता है वो सिंपल Moving average और एक्सपोनेंशियल Moving average के जैसा नहीं होता। इनका कैलकुलेशन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, लेकिन हम इनका कैलकुलेशन में नहीं जाएंगे क्योंकि आप जो भी ट्रेडिंग टूल्स यूज़ कर रहे हो, चाहे वो Zerodha हो, अपस्टॉक्स हो, एंजल ब्रोकिंग हो या किसी भी तरह का टूल्स हो, आपके में ये रेडीमेड आपको। तो गाइज़ आपको इनके कैलकुलेशन में जाके अपना टाइम वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम इसका सीधा यूज़ समझते हैं कि इनको पहले लगाते कैसे। तो आपको सिंपली चले जाने का है स्टडीज़ में। मैंने यहाँ पे एसबीआई का चार्ट लिया हुआ है। आपको चले जाने का है सिंपल स्टडीज़ में और स्टडीज़ में जाकर आप सिंपली टाइप करोगे Moving average तो आपके सामने ये वाला Moving average दिख जाएगा। इन पे सिंपली आप क्लिक कर लेने का है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई पड़ेगा। ये जो सिंपल Moving average का सेटअप है आपको सेम वही रखने का है। पीरियड में 50 डेज ही रखने का है और फील्ड में आपको क्लोज ही रखने का है। लेकिन यहाँ पर टाइप है, तीसरे नंबर पे टाइप है, वो टाइप लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करने का है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिख जाएगा। इनमें आपको विद्या का Moving average दिखेगा, एक्सपोनेंशियल भी दिखेगा। इसमें आपको Hull Moving average पे जाने का है और सिंपली Hull Moving average आपको लगा देने का है। जैसे ही आप Hull Moving average पे क्लिक करोगे तो आपके चार्ट के टूल्स के ऊपर Hull Moving average लग जाएगा। गाइस यहाँ पर Hull Moving average का जो आपको सेटिंग दिया हुआ है वही सेटिंग का यूज़ करने का है। सेटिंग्स में आप आपको जाकर कुछ छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप लास्ट में देखोगे तो आपको कलर दिया हुआ है नीचे, आप चाहो तो कलर चेंज कर सकते हो। मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर सिलेक्ट किया है, आप चाहो तो दूसरा भी किसी कलर का यूज़ कर सकते हो।
तो गाइज़ हमारे चार्ट के ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हो Hull Moving average का इंडिकेटर लग गया है। अब अब हम समझते हैं कि इनका यूज़ कैसे करने का है। तो गाइज़ अब हमारे चार्ट के ऊपर, हमारे ट्रेडिंग टूल्स के ऊपर Hull Moving average का इंडिकेटर लग गया है। तो अब हम समझ लेते हैं कि इनका यूज़ किस तरह से किया जाता है। तो गाइज़ आप देख पा रहे हो चार्ट के ऊपर हमने Hull Moving average लगा लिया है। आपको सिंपली करने का ये है कि जैसे ही तो गाइस यहाँ पर हमने Hull Moving average का इंडिकेटर लगा लिया है। अब हम समझ लेते हैं कि इनका यूज़ किस तरह से किया जाता है। आपको सिंपली क्या करने का है, देखिए जैसे ही अपना प्राइस है, ये जो कैंडल दिख रही है, ये सब अपना प्राइस है, वो तो आप सब जानते ही होंगे। ये प्राइस जैसे ही Hull Moving average को क्रॉस करके ऊपर की ओर जाता है और ऊपर क्लोजिंग देती है तो आपको वहाँ पर बाय करने का है। देखिए एसबीआई में यहाँ पर शेयर था, यहाँ पर इन्होंने हमें बाय करने का सिग्नल दिया था, तो यहाँ पर बाय करने का है। और इसके बाद आपको बाय करके इनमें बैठे रहने का है। जब तक ये प्राइस Hull Moving average के ऊपर है तब तक आपको इनमें सेलिंग की पोजीशन नहीं बनाने की, इसमें सेल नहीं करने का। जैसे ही ये प्राइस Hull Moving average को क्रॉस करके नीचे की ओर आता है और जब तक ये नीचे क्लोजिंग नहीं देता है तब तक सेल नहीं करने का। लेकिन जैसे ही Hull Moving average को क्रॉस करके प्राइस नीचे आता है और नीचे की ओर क्लोजिंग देती है, जो कि ये वाली कैंडल पे दिया था, ये छोटी सी कैंडल पे, तो यहाँ पर आपको सेलिंग करने का है। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक और सिग्नल दिया था, यहाँ पर बाय करने का था और यहाँ पर आपको सेल करने का था। आपने देखिए यहाँ पर बाय किया होता तो ये प्राइस थी 425। इसके बाद आप देख सकते हो चार सौ पाँच, सॉरी पाँच सौ पच्चीस तक भी ये शेयर गया है। आप यहाँ पर बाय करते तो आपको एक से डेढ़ महीने में अच्छा रिटर्न यहाँ तक का मिल जाता। इसके बाद उन्होंने यहाँ पर सिग्नल दिया, यहाँ पर अगर बाय करते तो आपको यहाँ तक का देखिए ये प्राइस है 450 और ये प्राइस है 500, तो आप 500 पे बेच के निकल जाते तो आपको शॉर्ट टर्म में एक ही महीने में तकरीबन देखा जाए तो 10% का रिटर्न आपको मिल जाता। तो गाइज़ आप इस तरह से शेयर मार्केट में Hull Moving average का यूज़ करके अपने प्रॉफिट को इंक्रीज़ कर सकते हैं। गाइस आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आए होंगे और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Bye bye for now.